हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है Study Alert पे। सभी प्यारे विद्यार्थियों को नमस्कार। तो आज हम बात करने वाले हैं vanrakshak ki cut off से रिलेटेड बात करने वाले हैं। आज हम बात करेंगे कि vanrakshak की जो कट ऑफ है वो कितनी रह सकती है, यानी कैटेगरी वाइज कट ऑफ है कि आपकी ओबीसी क्या रहेगी, ईडब्ल्यूएस की क्या रहेगी, एससी एसटी क्या रहेगी, यानी सभी कैटेगरी कट ऑफ हम देखने वाले हैं मेल और फीमेल की। और साथ ही इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि normalization होगा या फिर नहीं होगा, और अगर normalization होता है तो किस शिफ्ट को आपको फ़ायदा मिलेगा। ठीक है, normalization होता है तो कौन सी शिफ्ट को फ़ायदा मिल सकता है, यह सारी बात हम इस वीडियो में करने वाले हैं। तो आपको धैर्य बनाकर वीडियो को एंड तक देखना है, और जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं कर रखा है वो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि vanrakshak से रिलेटेड जो भी न्यूज़ होगी वो आपको सबसे पहले प्रोवाइड करवाई जाएगी। तो चलिए आज की इस वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले आपको पता है आपकी इसमें लगभग सोलह लाख के आसपास आपके फॉर्म भरे गए थे। ठीक है, सोलह लाख के आसपास फॉर्म भरे गए थे और एग्जाम में आपकी लगभग पैंतालीस से पचास परसेंट उपस्थिति है। ठीक है, पैंतालीस से पचास परसेंट एग्जाम दे रहे हैं, लगभग आठ से नौ लाख के समथिंग विद्यार्थी एग्जाम दे रहे हैं। तो आपको पता है कट ऑफ भी थोड़ी कम जा सकती है और पोस्ट आपकी टोटल दो हज़ार के आसपास है। ठीक है, दो हज़ार के आसपास इसमें आपकी पोस्ट है। फिर भी हम देख लेते हैं कि कैटेगरी वाइज आपकी कट ऑफ है क्या रह सकती है। ठीक है, सेफ स्कोर भी हम आपको साथ में बताएंगे। तो सबसे पहले हम कट ऑफ देख लेते हैं और उसके बाद में बात करेंगे normalization से रिलेटेड। ठीक है, तो यहाँ पे आपकी कट ऑफ देख सकते हो आप, इस हिसाब से आपकी कट ऑफ रह सकती है। यहाँ पे देखिए vanrakshak cut off 2022 से, यहाँ पे सबसे पहले जनरल में देखिए, जनरल मेल में पचहत्तर प्लस आपकी कट ऑफ रह सकती है। ठीक है, पचहत्तर प्लस आपकी कट ऑफ रह सकती है। अब आप सोचोगे इतनी भी हाई जाएगी क्या, इतनी भी हाई जा सकती है फिर कम रह सकती है। तो मैं बता देता हूँ ये न तो ज़्यादा हाई है और न ज़्यादा कम है। ठीक है, इतनी कट ऑफ आपकी रहेगी। और एक बात ध्यान से सुन लेना, हमने जो आपकी कट ऑफ बताई उसमें दो तीन नंबर आपका डिफरेंस देखने को मिल सकता है, या तो ज़्यादा जा सकती है या फिर कम जा सकती है। ठीक है, मेल की रहेगी पचहत्तर प्लस। ठीक है, उसके बाद फीमेल की रहेगी सत्तर के समथिंग। उसके बाद देखिए ओबीसी की रहेगी मेल की सत्तर प्लस और फीमेल की रहेगी पैंसठ प्लस। ठीक है, उसके बाद देखिए ईडब्ल्यूएस की रहेगी पैंसठ प्लस और फीमेल की रहेगी साठ प्लस। ठीक है, एससी की देखिए साठ प्लस मेल की, फीमेल की पचपन प्लस और एसटी की पचपन प्लस मेल की और फीमेल की पचास प्लस। ठीक है, इतनी कट ऑफ आपकी निश्चित तौर पर रहेगी। ठीक है, एक बात ध्यान से सुनिए, हमने जो कट ऑफ बताई उससे दो तीन नंबर या तो माइनस या फिर प्लस जा सकती है, इतना डिफरेंट आपका देखने को मिल सकता है। ठीक है, और फिर भी अगर हम देखें सेफ स्कोर, ठीक है, सेफ स्कोर, अब देखो कट ऑफ है ना, आपको पता है पोस्ट आपकी कम है तो इतनी कट ऑफ तो आपकी आराम से जाएगी। फिर भी सेफ स्कोर देख लेना आपका रहेगा पचपन से लेकर पचपन से लेकर आपका पैंसठ के समथिंग सेफ स्कोर रहेगा। ठीक है, पचपन से लेकर पैंसठ के समथिंग आपका सेफ स्कोर निश्चित तौर पर रहने वाला है। उसके बाद में बात कर लेते हैं कि normalization होगा या फिर नहीं होगा। तो देखो normalization आपका होगा, क्योंकि आपको पता है जब भी कोई एग्जाम एक से ज़्यादा शिफ्ट में होती है, ठीक है, एक से ज़्यादा शिफ्ट में अगर एक कोई भी एग्जाम होती है, सही, अदरवाइज वो दो में हो, तीन में हो, चार में हो, तो उसमें normalization होता है। तो यहाँ पे आपकी vanrakshak में चार शिफ्ट थी। ठीक है, दो शिफ्ट तो बारह तारीख की थी और दो ही शिफ्ट तेरह तारीख की थी। ठीक है, चार शिफ्ट में आपका एग्जाम हुआ। तो सबसे पहले ये देखा जाएगा कि किस शिफ्ट का पेपर इजी था। मान लीजिए तीन शिफ्ट है, ठीक है, ये हो गई एक, ये दो, ये तीसरी शिफ्ट, ये चौथी शिफ्ट। ठीक है, तो यहाँ पे तीसरी शिफ्ट का मान लीजिए एक बार तीसरी शिफ्ट का आपका पेपर इजी है। ठीक है, इनके विद्यार्थियों का एवरेज मान लीजिए आप बासठ बन रहा है नंबरों का, ठीक है, बासठ बन रहा है और इन सभी का साठ बन रहा है, इन सभी का साठ बन रहा है, इनका बासठ बन रहा है। तो ऐसे में जो तीन शिफ्ट है इनको दो नंबर बोनस दिए दिए जाएंगे, ठीक है। इस हिसाब से नॉर्मलाइजेशन होगा, ठीक है, इस हिसाब से नॉर्मलाइजेशन होगा। और फिर अब अगर हम बात करें कि किस शिफ्ट का पेपर ईजी था, तो आपकी जो थर्ड शिफ्ट थी तेरह नवंबर की जो मॉर्निंग की शिफ्ट यानी थर्ड शिफ्ट, उसका पेपर एकदम ईजी रखा गया, ठीक है। तो इस शिफ्ट में ज़्यादा नंबर एवरेज जा सकता है। तो ऐसे में आपकी जो बारह नवंबर की दो शिफ्ट है और तेरह नवंबर की जो इवनिंग की शिफ्ट है उनको फायदा मिल सकता है, ठीक है। उनको निश्चित तौर पर दो से तीन नंबर बोनस के दिए जा सकते हैं, ठीक है। दो से तीन नंबर आपके बोनस के भी आपको मिल सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपकी नॉर्मलाइजेशन की जो प्रक्रिया है वो हंड्रेड परसेंट होगी, क्योंकि आपको पता है जब भी कोई एग्जाम एक से ज़्यादा शिफ्ट में होता है तो उसमें नॉर्मलाइजेशन लागू होता है। और यहाँ पे मैं पूरी शंका है कि यहाँ पे आपकी जो आपकी तेरह नवंबर की मॉर्निंग की शिफ्ट है यानी थर्ड शिफ्ट है, इनके विद्यार्थियों का एवरेज ज़्यादा बनेगा, क्योंकि ये शिफ्ट थी ये थोड़ी इजी थी, ठीक है, ये इजी थी तो आपको पता भी है कि अन्य की तुलना में ये इजी थी, तो उनको निश्चित तौर पर बोनस अंक मिलेगा। और आपका कट ऑफ है वो इस हिसाब से रह सकती है। सेफ स्कोर आपको मैं बता देता हूँ पचपन से पैंसठ के बीच सेफ स्कोर रहेगा, ठीक है, पचपन से पैंसठ के बीच तो निश्चित तौर पर आपका सेफ स्कोर रहने वाला है, क्योंकि आपकी पोस्ट भी कम है तो कट ऑफ भी थोड़ी ज़्यादा हाई जाएगी, उतनी भी नहीं, थोड़ी हद तक आपकी हाई जाने वाली है। तो ये सब आपकी कट ऑफ रहने वाली है और हमने आपको सारी डिटेल्स दे दी। अभी भी आपकी कोई डाउट है तो कमेंट करके पूछ लेना। आज के लिए बस इतना ही, बने रहिए चैनल Study Alert के साथ, मिलते हैं कोई नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक आप चैनल को सब्सक्राइब अत्यावश्यक कर देना। तो बने रहिए चैनल के साथ, धन्यवाद, थैंक यू. आपका नॉर्मलाइजेशन होगा और इस हिसाब की आपकी कट ऑफ रहेगी, तो बने रहिए चैनल के साथ।